नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। आम चुनाव 2024 के ऐलान के बीच electoral bond को लेकर के Supreme Court ने जो ऐतिहासिक फैसला दिया है उसे राजनीतिक दलों में बेचैनी है। तरह तरह के बहाने बनाए जा रहे हैं कि ये Bond उन तक कैसे पहुंचा, उन्हें नहीं जानकारी, उनके ऑफिस में लिफाफे में बंद मिला था। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई पैसा दे और उसके पीछे उसका स्वार्थ न हो? हरगिज नहीं। लेकिन 2017 में electoral bond को लेकर के बना कानून आगे चल कर के इतना तुल पकड़ेगा और काले पैसे को उसमें छिपा करके राजनीतिक दलों को दिया जाएगा, सोचा न था। विरोध तो उसी समय शुरू हो गया था जब इसे 2017 में इंट्रोड्यूस किया गया। 2018 में नोटिफिकेशन जारी हुआ और 12 अप्रैल 2019 से electoral bond खरीदने और राजनीतिक दलों को देने का सिलसिला शुरू हो गया। अभी तक 12,000 करोड़ से ज्यादा electoral bond खरीदे गए और राजनीतिक दलों को बांटे गए। इसी बीच एक नाम खासा चर्चे में है, नाम है Lokesh Batra. आखिरकार Lokesh Batra कौन है और electoral bond से उनका नाम कैसे जुड़ा? तो आपको बता दें कि कोमोडोर Lokesh Batra 36 सालों तक नेवी में देश की सेवा की है। 2002 में जब रिटायर हो रहे थे तभी उन्होंने संकल्प लिया था कि इसके बाद वो दूसरी नौकरी नहीं करेंगे बल्कि देश की सेवा करेंगे। इसी बीच 2005 में आरटीआई आया, उन्होंने इसे अपना मिशन बना लिया और जितने भी राष्ट्रहित के मुद्दे थे उस पर उन्होंने आरटीआई लगाना शुरू किया। निठारी कांड से लेकर के तमाम मुद्दों पर उन्होंने आरटीआई लगाई, आवेदन दिया। यहाँ तक कि पीएम मोदी की विदेश यात्राओं पर होने वाले खर्च को लेकर के भी उन्होंने आवेदन किया। बत्रा आरटीआई अधिनियम के हिंदी संस्करण में विभिन्न त्रुटियों को इंगित करने वाले भी थे, जिसके कारण इसमें संशोधन किया गया। उन्होंने electronic Indian postal order EIPO के माध्यम से आरटीआई शुल्क का भुगतान करने में सक्षम होने के लिए विदेशों में रहने वाले भारतीयों की बाधाओं को दूर करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जैसे ही electoral bond को लेकर के कानून आया, उनके दिमाग में ये सवाल कौन था कि फिर तो कोई भी electoral bond खरीद करके और अपना स्वार्थ पूर्ति कर सकता है। लिहाजा एक के बाद एक उन्होंने कई आरटीआई एक्ट के तहत आवेदन लगाए। उससे जो जानकारी मिली वही electoral bond पर Supreme Court में पीआईएल का आधार बनी। अब एंट्री होती है ADR का, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स, जिसकी स्थापना आईआईएम अहमदाबाद 11 प्रोफेसर्स ने मिलकर के की थी, वो भी देश सेवा के लिए। उन्होंने Supreme Court में याचिका लगाई और ये केस चलने लगा। अभी तक बहुत कम लोगों को पता होगा कि इसमें चुनाव आयोग भी शामिल हुआ और रिजर्व बैंक भी, और दोनों ने अपनी चिंता जताई कि electoral bond के खरीदने पे जब कोई प्रतिबंध ही नहीं है तो फिर विदेशी एजेंसियां या विदेशी लोग भी इसको खरीद करके और हमारी देश की नीतियां प्रभावित कर सकते। लिहाजा 27 मार्च 2019 को चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखी और केस चलने लगा। बीच में कोरोना आ गया, केस की सुनवाई रुक गई। इसके बाद 2023 जब खत्म हो रहा था उससे कुछ दिनों पहले फिर से इस पे सुनवाई शुरू हुई और 15 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला दिया कि जानकारी देनी होगी। इससे सूचना के अधिकार का उल्लंघन होता है, मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है। पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि एक तरह से इसमें नोडल बैंक है, जिसकी 29 शाखाओं से electoral bond साल में 4 बार खरीदे जा सकते हैं, वो आनाकानी करता रहा। फिर कहा कि वो मिलान नहीं कर सकता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट डिगा नहीं और फैसला सुना दिया कि आपको जानकारी देनी होगी। पहली बार में उन्होंने दोनों सेट की अलग-अलग जानकारी दी, यानी कि किसने electoral bond खरीदे और राजनीतिक दलों ने उसे कब कब कैसे भुनाया। इस फैसले से ये नहीं पता चल रहा था कि मिस्टर ए ने मिस्टर बी को कितना चंदा दिया, लेकिन अब क्लियर कर दिया कि ऑल डिटेल्स मतलब आपको ये भी बताना होगा। इसके बाद राजनीतिक दलों में बेचैनी है। tmc और जेडीयू समेत तमाम राजनीतिक दल कह रहे हैं कि उनके पास ये पैसा कहां से आया उन्हें नहीं पता। एक लिफाफे में ये electoral bond आया था। आपको बता दें कि electoral bond के बारे में जो नियम बने हैं उसके मुताबिक 15 दिनों के अंदर इसे राजनीतिक दलों को भुनाना होता है और वो इस पीरियड में इसे नहीं भुना पाते हैं तो फिर ये पीएम रिलीफ फंड में चला जाता है। सबसे अधिक bjp को चंदा मिला है, लिहाजा उसके फेवर में या उसको देने के लिए electoral bond ज्यादा खरीदे गए। अन्य दलों यानी कि congress, tmc समेत तमाम को ये electoral bond खरीद करके दिए गए हैं और अब वो क्लियर कट जवाब देने से बच रहे हैं। क्या चुनाव में ये भी मुद्दा बनेगा? Lokesh Batra और ADR ने जो हिम्मत दिखाई है, इसके बाद वो चर्चे में हैं और सर्च में हैं। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर कीजिएगा। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.